किसान भाईयो नमस्कार आपको हमारे यूटूब चैनल पाराज दागन में स्वागत हैं तो किसान भाईयो आज के इस सीडियो में हम आत करने वाले प्याज की कहत्ति के बारे में जी हां दोस्तो अब भी आपने लगपक प्याज की बुग गड़ जादा नहीं करी हैं लेकिन अपने जो खाने के लिफी सब्ञेव में डालने के लिफ्म और जकी हैं उदना ही हमने प्यारे बर में हमने इसकी बुग गरिये तो हमारे खाने वेगरे में यह आ जाएगा लेकिन दोस्तों बहुत सारे किस्तान पर लोग बहुत अधिक खरती करते हैं जिससे की उनमें प्याज में बहुत सारे समश्य आती हैं तो हम उन समश्य को बताएंगे क्या-क्या समश्य आती है और उनको निप्टाने के कारण साइ हम इस वीडियो में बात करेंगे तो दोस्तों आप हमारे वीडियो पूरा देखे और दोस्तों उससे आपके बहुत सरी समझे यह आती है कि यह जो आप प्याज देख पारे हो तो दोस्तों यह प्याज का आकार के अगर हम बात करते तो यह प्याज का आकार सही नहीं बन पात लेकिन आपकर प्याज के पौद्हे में इतने सारे पत्य निकल गए होंगे और आपका कंद यह छोटा रही गया है। तो दोस्तो इसके भी आपको इससर क्या करना है कि यह कंद बड़ा हो जहे। दोस्तों आप बहुत सारी दुकानों पर जाते होंगे और बहुत सारे दुकानदार आपको दवया दे भी देते होंगे कि जो आपका प्याज का कंद है वो बड़ा हो जाएगा लेकिन आपका प्याज का कंद बड़ा नहीं होता है और दोस्तो बहुत सारे किसानों की ये सक्यादाते हैं कि प्याज का कंद भी बन जाता है लेकिन जिसे कि ये मेरे फसल के पत्ते पीले पड़ रहे है वेसे उनके जो पत्तों के ओपर जो चोटिया है वो भी पीली पड़ जाती है तो दोस्तों इनको सभी को निपता है कैसे जाए दुकांदार हurez और कौन से भी दुवा देदेता है जिससे कि आपके पैसे भी बरबाद हो जाता है लेकिन आपके फसल पर कोई भी उसका परबाद नहीं पड़ता है तो दोस्तो आपको मेरी अनुसार आपको कौन-कौन से धवाय लेकर आना है ताकि आपको अपने पेशे भी बच सके और समश्या उसे भी आप निपर सकते हो तो दोस्तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें और दोस्तो खास कर निविदर रहेगा कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अगर हम सबसे पहले प्याज के पोदे की बात करते हैं तो अगर आपको पोद्दा पुरी तरह से पक चुका हैं अगर पकने के इस्तिनी में आ रहा हैं या कंध बनने की इस्तिती आ गई हैं तो आपके पोदे में कोई भी रोग नहीं होना चाहिए अगर आपके पोदे में एक भी रोग होगा अगर थिरिप्स का अटे होगा चाहे पत्तिया पिली पड़ रही हो चाहे पत्तिया मोड रही हो तो भी आपको जो कंध है वो सही नहीं बन पाईगा दोस्तो और एक बिमारी ये भी रहते हैं कि पतिया पिली पड़ रही है तो दोस्तो आपको लगता है कि आपका कंद बनना प्रारम हो चुका है तो आप फोदे को पूरी तरह सहस्त रहे इस पर थ्रिप्स के अटे के लिए किसी भी दवा का स्प्रे कर दीजे और थ्रिप्स के अटेक के साथ में पूरी तरह से ठीक हो जाए तो दोस्तो मैं आपको सुझा भी दे देता हूं कि आपको जैसे कि थ्रिप्स के लिए तो आपको लेमड़ा चीए लेमड़ा जरूर होना चीए तब यह जो इनके अंदर जो थ्रिप्स लग रहे हैं पत्या मूल रहे हैं वो स आपको डालना है पाउडर वाली आपको इसके साथ में इस्प्रे करना हैं दोस्तों अब रही बात कंद की तो दोस्तों कंद का अकार बटाने के लिए आपको अगर पधा सवस्त रहेगा तो कंद का आकार आसानी से बन जाएगा इसके साथ में पोटाज system बढ़ता है कंद तो कंद का आकर के लिए पोटास जुरूट डाले और दोस्तों अगर आपके फसल में कंद बनना प्रारम हो चुका है तो इसमें दोस्तों एक मैं आपको एक बात बता देता हूं दोस्तों जैसे कि देख पारे हो यह पुद्धे के फूल आ चुका है इसा फूल आपके नहीं आना चाहिए इस पुद्धों पर सभी के लिए फूल आ रहा था है लेकिन मैंने अब भी सभी फूलों को हटा दिया है तोड़ के नीचे गिरा दिया है ताकि हमारा कंद ही जो बन जाएगा और दोस्तों आप फूल को अपने इस पर आना नहीं देवे ताकि आपको अपने अनुसार उच्चित बढ़िया फसल आपकी बनी रहे तो दोस्तों आज के वीडियों में बदीना ही कुछ जानकारी बसी हो कुछ आपके रोग लग रहा है वह सोरज नहीं रहा वे से बताई जे जवान जे किसान